Hello guys and welcome back to my channel sirf IAS। तो यहाँ पे indian economy by sanjeev verma ji की सीरीज को कंटिन्यू करते हुए आज मैं आपके सामने इसका चैप्टर नंबर 15 जो banking था उसका पार्ट 4 प्रेजेंट करने जा रही हूँ। तो आइए शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को भी प्रेस करिए ताकि आपको रेगुलर अपडेट्स मिलते रहें। पिछले तीन पार्टों में हमने काफ़ी कुछ डिस्कस कर लिया banking के बारे में, सारे बेस कर लिए, सारे तरह के बैंक जो भी इकोनॉमी में मदद करते हैं सब कुछ कर लिया। और यहाँ हम उसी का एक्सटेंशन लेकर आए हैं। सबसे पहला टॉपिक जो हम पेमेंट्स बैंक का है उसे डिस्कस करेंगे। देखिए, पेमेंट्स बैंक तो आजकल आप बहुत सुन रहे होंगे और ये एक तरीके का, जैसे मैंने लास्ट लेक्चर खत्म होते होते बताया था, कुछ डिफरेंशिएटेड बैंक्स होते हैं, तो ये पेमेंट बैंक जो है वो एक डिफरेंशिएटेड बैंक है जो कुछ ही रिस्ट्रिक्टेड मात्रा में banking को करता है और कौन, किस तरह से वो सारे फंक्शंस निभाता है जो कि banking रेगुलेशन एक्ट 1949 इसको अलाउ करे, वही ही कुछ फंक्शंस ये निभाता है रिस्ट्रिक्टेड मात्रा में, हर एक काम ये नहीं कर सकता। अब जैसे आप कहोगे कि क्या ऐसे फंक्शन होंगे, तो भाई डिपॉजिट के लिए इनको अलाउ करा गया है, ठीक है, आप डिपॉजिट करवा लीजिए, आप पेमेंट दे दीजिए, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, आप रेमिटेंस सर्विसेज प्रोवाइड कर लीजिए, आप इंटरनेट banking दे दीजिए, आप बिजनेस करस्पॉन्डेंस के तौर पे दूसरे बैंकों के लिए काम कर लीजिए, ठीक है। और स्टार्टिंग में तो सिर्फ इसको डिपॉजिट 1 लाख रुपए तक ही अलाउ करा गया था कि एक इंडिविजुअल सिर्फ 1 लाख रुपए तक के लिए इसमें पैसा जमा कर सकता है, ठीक है। सब कुछ ध्यान में रखा जाता है ना, किसी इंडिविजुअल को भी रिस्क ना हो, भाई कुछ आगे भी प्रॉब्लम ना आए, इसलिए कम इनको थोड़ा रिस्ट्रिक्टेड ही मैनर में इनको चीज़ों को अलाउ करा गया है। ये इंश्योरेंस वगैरह बेचते हैं, मनी ट्रांसफ़र करते हैं, म्यूचुअल फंड्स बेचते हैं, उसके साथ ये जो है एटीएम डेबिट कार्ड, अ, भी इशू करते हैं, लेकिन क्रेडिट कार्ड इशू नहीं करते, क्रेडिट कार्ड इशू नहीं करते। ये सब्सिडरी वगैरह को सेटअप नहीं कर सकते कि non banking financial services activities जैसे N-, N B F Cs वगैरह की एक्टिविटीज़ वगैरह ये नहीं कर पाएंगी इनकी सब्सिडरीज। और सबसे इंपॉर्टेंट बात कि इनको लेंडिंग एक्टिविटीज़ बिल्कुल नहीं करनी होती हैं, मतलब ये लोन वगैरह बिल्कुल नहीं दे सकते। कुछ बातों का ध्यान रखिएगा बिल्कुल अच्छे से। तो हुआ ये कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने रिलीज करी एक लिस्ट और उस लिस्ट में उन सबके नाम थे जिन्होंने यहाँ पे इस पेमेंट बैंक के लाइसेंस के लिए अप्लाई करा था। तो ये कब उन्होंने लिस्ट जारी करी थी? लिस्ट करी थी उन्होंने जारी फरवरी 2015 में। कितने एप्लीकेशंस आई थी, कितने एप्लीकेंट्स थे? कुछ 41 एप्लीकेंट्स थे। तो इसके लिए हुआ क्या कि यहाँ पे एक एक्सटर्नल एडवाइजरी कमेटी को बनाया गया जिसके हेड थे नचिकेत मोर। कौन थे? नचिकेत मोर, ये इसके हेड थे। और इस कमेटी को काम ये दिया गया कि आप देखिए, इवैल्यूएट करिए सही सही लाइसेंस की जो एप्लीकेशंस आई हैं।
सरकार ने ये भी डिसाइड करा कि जो इंडिया पोस्ट है ना, इंडिया पोस्ट, इंडिया पोस्ट का पूरा नेटवर्क बड़ा सा इंडिया पोस्ट अपना यूज करेगी ताकि इन पेमेंट बैंक्स को रन करा जा सके। उसके बाद आगे क्या हुआ? आगे ये हुआ कि जो एक कमेटी बनाई गई थी जिसके सेट, जिसकी जो हेड थे वो नचिकेत मोर थे, इन्होंने अपनी फाइंडिंग्स जो भी पता लगाया इस कमेटी ने वो सबमिट करी सिक्स्थ ऑफ जुलाई 2015 में। क्लियर है? जो जो एप्लीकेशंस आई थी उसके जो जो एप्लीकेंट्स थे उनको प्रॉपर एग्जामिन करा गया, कौन है, कहाँ से आए हैं, उनका फाइनेंशियल ट्रैक क्या है, कोई गवर्नेंस इश्यूज तो नहीं रहे हैं, सब कुछ देखा गया, अच्छे से समझा जाना गया और तब इन्होंने रिजल्ट अपना सामने लाया। ऑब्जेक्टिव ये था पेमेंट बैंक का कि ऐसे दूर दराज के इलाके, ऐसे मासेस, ऐसी जनता जो अनबैंक्ड है, जिनको ये सर्विसेज नहीं मिल पा रही, उन सबको अब सर्विस मिले और फाइनेंशियल इंक्लूजन हमारे अंदर देश के हो सके। बैंक दूर दराज तक जाए, जो, अ, फाइनेंशियली, अ, जिनको भाई पुअर फाइनेंशियली लिटरेट है, मतलब ज़्यादा नहीं पता है इस बारे में जानकारी, तो उनको मिले। यहाँ पे साथ में जो है वो, अ, गरीबी से लड़ने में मदद मिले, तो इसलिए पेमेंट बैंक को लाया गया था। काफ़ी इंपॉर्टेंट, काफ़ी सिग्निफिकेंट, काफ़ी अच्छा स्टेप था आरबीआई का। और कई सारे जाने माने बैंक जैसे एसबीआई वगैरह जो चाह रहे थे कि हम दूर दराज इलाके तक पहुँचे, रूरल एरियाज तक पहुँचे, तो भाई पेमेंट बैंक्स ने इन लोगों को भी अपना उद्देश्य पूरा करने में मदद करी। अब जैसे मैंने आपको बताया कि इन प्रिंसिपल लाइसेंसेस दिए गए थे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के द्वारा कुछ एंटिटीज को, तो कुछ एंटिटीज को ये दिया गया कि आप ठीक है, आप लॉन्च करिए अपना पेमेंट बैंक। जैसे कि बहुत ही जाने माने लोग थे, एक आदित्य बिरला न्यूवो हो गया, दूसरा हो गया एयरटेल एम कॉमर्स सर्विसेज जो भी हम लोग यूज़ भी करते हैं, आप भी, अ, आई थिंक यूज़ करते होंगे। फिर तीसरा हो गया आपका चोलामंडलम डिस्ट्रीब्यूशन सर्विसेज, चौथा हो गया डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट, पांचवा हो गया फिनोपेटेक, छठा था नेशनल सिक्योरिटीज डिपॉजिटरी, सातवां था रिलायंस इंडस्ट्रीज, आठवां था दिलीप सांघवी सन फार्मास्यूटिकल्स का, उसके बाद नवा था विजय शेखर शर्मा का जो पेटीएम आया, पेटीएम भी तो पेमेंट बैंक है ना। उसके बाद आया फिर टेक महिंद्रा और आखिरी में वोडाफोन का एम पैसा, अब तो क्लोज हो गया है वोडाफोन वाला, ठीक है। तो आरबीआई ने कहा पूरा फुल ग्लांस फुल ग्रांट लाइसेंस दे दिया under section 22 of the banking regulation act 1949, है ना। पूरा सेटिस्फैक्ट्री होने के बाद, सेटिस्फाई होने के बाद उन्होंने licence, full grant licence provide कर दिया। अब पेमेंट बैंक्स को ये था कि अपना ये जो है वो, अ, रजिस्टर करें आप खुद को एक पब्लिक लिमिटेड कंपनी के तौर पे, और अंडर द कंपनीज एक्ट 2013 इन लोगों को क्या था कि जो कंपनीज एक्ट 2013 है उसके अंडर खुद को पब्लिक लिमिटेड कंपनी के तौर पर रजिस्टर करना था, एंड लाइसेंस जो है under section 22 of the banking रेगुलेशन एक्ट 1949 ये दिया जाएगा। इसमें कुछ कंडीशंस होंगी जिसे आप कुछ ही काम कर सकते हो, मतलब कुछ रिस्ट्रिक्टेड एक्टिविटीज़ कर सकते हो। ऐसे जो है आप क्या कर सकते हो, डिमांड डिपॉजिट ले सकते हो। डिमांड डिपॉजिट का मतलब जानते हैं क्या होता है कि आपने पैसा कहीं जमा करा और जब भी आपको ज़रूरत है आप निकाल लेंगे, मतलब आपकी डिमांड पे ये वहाँ पे चल रहा है कि आपकी मर्जी से आप गए और आपने जमा करो और अब आपको यहाँ पे निकालना है तो आपने निकाल लिया अपनी डिमांड के टाइम पे, ठीक है। इनको ये भी था कि भाई पेमेंट और रेमिटेंस सर्विसेज भी आप दे सकते हो, और इसे गवर्न करा जा रहा था banking रेगुलेशन एक्ट 1949 के प्रोविजन के अंदर, साथ में reserve bank of India act 1934 के प्रोविजन के अंदर, उसके साथ यहाँ पे फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट 1999 के प्रोविजन के अंदर, क्यों? क्योंकि रेमिटेंसेस भी ले रहे हैं। उसके बाद payments and settlement system act 2007 के प्रोविजन के अंदर, और कुछ दूसरे जो भी स्टैट्यूट या जो भी डायरेक्टिव्स या या जो भी आपकी रेगुलेशंस हैं, कुछ प्रूडेंशियल रेगुलेशंस, कोई दूसरी गाइडलाइंस, इंस्ट्रक्शन जो भी आरबीआई था उस हिसाब से इनको काम करना था। और ये जो रेगुलेटर्स थे उनको time to time RBI direction वगैरह देती रहती थी। जैसे कि इसमें हो गया कि सिक्योरिटीज मार्केट रेगुलेटर हो गया, सेबी वगैरह, इसमें आपका पब्लिक इश्यूज, दूसरी गाइडलाइंस जो भी लिस्टेड हैं पब्लिक कंपनीज के अंदर, उस हिसाब से इनको काम करना था। मतलब बहुत ही रिस्ट्रिक्टेड मैनर में काम करना था। बस ये था कि भाई देश को बढ़ाना है तो इनको थोड़ा सा इंपॉर्टेंट थे ये देश के लिए, इसलिए इस कदम को उठाया गया था। अब हुआ क्या कि जैसे ही ये डिफरेंशिएट बैंक आए मार्केट के अंदर, तो जो बड़े-बड़े बैंक थे, एसबीआई हो गए, आईसीआईसीआई हो गए, इनको लगा डर, क्योंकि ये सारे बैंक तो कुछ एक पर्टिकुलर एरिया में ही काम कर रहे थे ना, और ज़्यादातर बैंक जो है क्या कर रहे होने लगे, अब एक्चुअली इन बैंकों का यूज़ सही से करने लगे, दूर दराज तक पेमेंट बैंक्स वगैरह पहुंच रहे थे ना, तो यहाँ तक ये था कि भाई दूर दराज तक अब पेमेंट बैंक पहुंच सकते हैं, तो अब उनकी तो रीच ज़्यादा बढ़ गई। खैर कुछ जो है इन्होंने ऑलरेडी टाई अप कर लिया था एग्जिस्टिंग लाइसेंस होल्डर के साथ में। तो ये कुछ कहानी यहाँ पे पेमेंट बैंक की, इसको आप जैसे ही पेटीएम से जोड़ोगे तो तुरंत आप इस चीज़ को समझना शुरू कर दोगे कि हाँ बात तो सही है, और, और सारा कुछ पॉइंट आप लिखना शुरू कर दोगे, ठीक है। तो हमेशा बेसिक चीज़ों से यहाँ पे चीज़ें को सोच के चला करिए तो ज़्यादा ईजी रहता है। अब हम बात करेंगे इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के बारे में। बहुत सुना होगा आपने इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के बारे में। तो अब ये काम करता है, ऑपरेशनल है, और इसको department of post ministry of communication के अंदर सेटअप किया गया है, जिसमें 100% इक्विटी सरकार की है, मतलब एक तरीके से पूरा सरकार के हाथ में है ये। और इसको एक पायलट प्रोजेक्ट के तौर पे थर्टीएथ ऑफ जनवरी 2017 में रांची झारखंड में और साथ में रायपुर छत्तीसगढ़ में जो है वहां पे लॉन्च किया गया था। उद्देश्य ये था कि भाई यहाँ पे पूरे देश में ये पहुंचेगा 2018 तक और 2019 तक। ये जो इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक है इसने अपनी जड़ों को मजबूत करा, पूरे ही जो इंडिया के अंदर इसमें पोस्ट ऑफिस में इस वगैरह सब कवर कर लिया इसने, और एक नेटवर्क इसमें 650, 650 IPPB मतलब इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक की ब्रांचेस का फैला दिया। इसमें ऑफिसेज जो कि हब के अंदर काम कर रहे थे, स्पोक मॉडल, सबको इसके अंदर कवर कर लिया गया।
ये एक जैसे कोई दूसरा बैंक होता है ना, उसी तरीके से ये बैंक था, बट एक छोटे स्केल पे, एक स्मॉलर स्केल पे काम कर रहा था। इसमें कोई भी क्रेडिट रिस्क नहीं था, ना ही ये कोई लोन दे सकता था और ना ही कोई क्रेडिट कार्ड इशू कर सकता था। ये पूरी कहानी इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक की। उसके बाद यहाँ देखिए ये है डी एस आई बीज, ठीक है। दूसरी इसके बारे में बात बताऊंगी। तो रिसेंटली क्या हुआ है कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने एच डी एफ सी को एक डोमेस्टिक सिस्टमैटिकली इंपॉर्टेंट बैंक के तौर पे लिस्ट कर दिया है under the bucket structure identified last year. अब यहाँ पे समझो मामला क्या हुआ है, वो सब छोड़ो। यहाँ पे मामला ये है कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने एच डी एफ सी को एज डोमेस्टिक, डी एस आई बी इसका फुल फॉर्म होता है डोमेस्टिक सिस्टमैटिकली इंपॉर्टेंट बैंक के तौर पे लिस्ट करा है। अब domestically system domestic systematically important banks की अगर मैं बात करूं तो ये इनको हम लोग टू बिग टू फेल भी कहते हैं। और बहुत हमने सुना था कि एच डी एफ सी जो है वो टू बिग टू फेल है, मतलब इसे बर्बाद नहीं होगा ये, इसे सरकार बचाएगी क्योंकि इतना ज़्यादा ही बड़ा हो चुका है, इतना ज़्यादा हो चुका है, अब ये जो है फेल नहीं होगा क्योंकि इसका साइज, इसका जो इसकी जो क्रॉस जुरिस्डिक्शनल एक्टिविटीज़ हैं, इसकी कॉम्प्लेक्सिटी है, है ना, ये सब बहुत ज़्यादा है, है ना, इसका कोई सब्स्टिट्यूट नहीं है, बहुत ज़्यादा इंटरकनेक्शन इसका हो गया, बहुत बड़ा बैंक हो गया। और बैंक जिनकी असेट अगर हम बताएं कि जीडीपी की दो परसेंट हो जाती हैं, कौन होते हैं ये आखिरकार डोमेस्टिक सिस्टमेटिकली इंपॉर्टेंट बैंक? ये वैसे बैंक होते हैं जिनकी असेट्स जो हैं वो हमारे देश के जीडीपी का दो परसेंट हो जाएं। तो अगर ये ऐसे बैंक जो हैं मान लो फेल हो गए तो क्या होगा, पूरी इकोनॉमी हिल जाएगी ना, इसलिए इनको इस कैटेगरी में डाला जाता है। अब ये जो डी एस आई बीज है, मतलब domestic domestic systematically important banks जो हैं, इनको पांच बकेट्स के अंदर कैरेक्टराइज करा जाता है और इन बकेट्स के हिसाब से बैंक्स को जो है कुछ additional common equity tier one के तौर पे कुछ यहाँ पे अलग रखना पड़ता है as a percentage of risk weighted asset, ठीक है। एक मतलब इनको एक आ, कुछ मतलब आप कह लो कि कुछ परसेंटेज इनको अलग रखना पड़ता है रिस्क वेटेड असेट के तौर पे, ताकि भाई रिस्क भी तो इन्वॉल्व है, मान लो मान लो इनका पैसा डूब जाता है तो पैसा भरपाई कहाँ से करेंगे, तो इसलिए उसके बाद जो ये होते हैं ये क्लोजली मॉनिटर करती है इसको सेंट्रल बैंक। ऐसा नहीं कि जैसे अपने हिसाब से रहो कोई बात नहीं, इसको उसमें ध्यान देती है सेंट्रल बैंक कि भैया कुछ ऐसा तो नहीं है इनकी फंक्शनिंग गड़बड़ा रही है, कुछ हो रहा है, ताकि भाई फंक्शनिंग बढ़िया चले, बैंक डूबे ना, कुछ ऐसे किसी भी ग्रे एरियाज में से मनी लॉन्ड्रिंग वगैरह में इन्वॉल्व ना हो, तो बिल्कुल सफाई से काम करें, इतने बड़े बैंक हो जाते हैं। उसके साथ ये डोमेस्टिकली हमारे देश के अंदर इनको आइडेंटिफाई करती है सेंट्रल बैंक देश का, और अगर हम ग्लोबली बात करें तो पूरे ग्लोबली से आइडेंटिफाई करा जाता है Basel committee on banking supervision के द्वारा। तो ये सब हमने Basel committee on banking supervision के बारे में पूरी बात करी थी अपनी फर्स्ट और सेकंड पार्ट में, तो वहाँ आप जरूर देख लीजिएगा, पूरा देखते हुए आइएगा। क्लियर? आइए चलिए शुरुआत करते हैं अब नेक्स्ट टॉपिक की, जो है गोल्ड इन्वेस्टमेंट स्कीम। तो आप कहेंगे आजकल सुना सुना तो बड़ा लगता है इस स्कीम के बारे में, थोड़ा सा इंटरेस्टिंग तरीके से समझाइए। देखिए इसको लॉन्च करा था सरकार ने सोवेरियन गोल्ड बॉन्ड्स और गोल्ड मोनेटाइजेशन स्कीम, ये दोनों ही स्कीम्स को लॉन्च करा था फिफ्थ ऑफ नवंबर 2015 में। तो इससे ये होगा कि हर साल जो हम इतनी मात्रा में, भारी मात्रा में इंपोर्ट करते हैं गोल्ड को सिर्फ यहाँ पे इन्वेस्टमेंट पर्पस के लिए, तो हम इससे बदल के अब फाइनेंशियल सेविंग्स कर पाएँ। फ़ायदे बहुत सारे होते भी हैं कि भाई देखो फिजिकल गोल्ड लेकर आओगे, घर में रखोगे तो डर रहेगा, फिर उसके बाद कहीं अकाउंट खुलवाओ, वहाँ रखो, क्या फ़ायदा इस चीज़ का। इससे अच्छा जब बेचना ही है, बेचने के पर्पज़ से ही ले रहे हो, तो गोल्ड की तरह अगर कोई इस तरह का कुछ हो कि पेपर पर भी लिखा हुआ है, ठीक है, सेम चीज़ है, तो रिस्क भी नहीं है, आपको तो पैसे चाहिए ना। तो यहाँ पे सरकार इसको ध्यान में रख के इनको लेकर आई थी। तो यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे पहली चीज़ को, वो है सोवेरियन गोल्ड बॉन्ड। क्या है सोवेरियन गोल्ड बॉन्ड, समझते हैं। इनको आरबीआई इशू करती है सरकार के बिहाफ पे और ये रुपीस में जो है इशू करे जाते हैं। और ये जैसे कि गोल्ड होता है ना, ग्राम में खरीदा जाता है, वैसे ही ये भी जो है डिनोमिनेटेड होते हैं। ये रिस्ट्रिक्टेड होते हैं for sale to the resident Indian entities only both in demat and paper form. यहाँ याद रखिएगा कि इनको ऐसे नहीं लिया जाएगा, इनको जो पहली चीज़ तो हमारे देश के नागरिक होने चाहिए, मतलब इंडियन रेसिडेंट होना चाहिए, ठीक है, सिर्फ उन्हीं को मिलेगा। और ये डीमैट अकाउंट खुलता है ना, डीमैट अकाउंट सुना होगा अगर ट्रेडिंग वगैरह करी होगी तो, डीमैट अकाउंट में और साथ में पेपर फॉर्म में ही ये दिया जाता है। तो ये यहाँ पे रिस्ट्रिक्शन होते हैं। मिनिमम और मैक्सिमम जो इन्वेस्टमेंट की लिमिट होती है वो दो ग्राम होती है। दो ग्राम से लेके पाँच पाँच सौ ग्राम तक करा जा सकता है एक इंसान के द्वारा एक फिस्कल ईयर में। मतलब समझो एक पूरे फिस्कल ईयर में क्या करेंगे कि एक इंसान जो है वो कम से कम दो ग्राम ले और ज़्यादा से ज़्यादा 500 ग्राम ले सकता है, बस आधा किलो से ज़्यादा नहीं ले सकता, वरना सारा का सारा तो ब्लैक मनी होने लग जाएगा। रेट ऑफ इंटरेस्ट जो दिया जाता है, जो दिया गया था फॉर द ईयर 2015-16, मतलब जो 2015-16 में रेट ऑफ इंटरेस्ट दिया गया था वो था 2.75% पर एनम। तो रेट ऑफ इंटरेस्ट भी मिल रहा है बंदों को, क्या चाहिए, पैसा चाहिए। और ये हाफ ईयरली बेसिस पे दिया जा रहा था, मतलब हर छः महीने में, ठीक है। बॉन्ड का ये जो टेन्योर था ये आठ सालों के लिए था और इनके पास एग्जिट ऑप्शन था फिफ्थ ईयर के बाद, मतलब पाँच सालों के बाद आप इस बॉन्ड से बाहर निकल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। जैसे गोल्ड के लिए केवाईसी नॉर्म्स होते हैं, सेम यहाँ पे वे वही थे, ठीक है, केवाईसी जो है वो सेम वही होती जैसे गोल्ड के लिए होती। और कैपिटल गेन्स टैक्स से एग्जेम्पशन भी मिलता यहाँ पे, क्या मिलता, कैपिटल गेन्स टैक्स से यहाँ पे एग्जेम्पशन भी मिल रहा था। रिडेम्पशन भी जो है वो रुपी की वैल्यू में हो रहा था उतना ही जैसे कि गोल्ड का प्राइस था at the time of maturity. मान लो ऐसा हुआ कि भाई चालीस हज़ार रुपये में आपने लिया, दो ग्राम लिया, मान लो कि आठ हज़ार रुपये का आप लेकर आए, तो मैच्योरिटी के टाइम पे अगर उसकी कीमत बढ़ के पचास हज़ार हो चुकी है, तो जब आप यहाँ पे इसको मैच्योरिटी के टाइम पे जब भी आप इसको जो है जाओगे वापस रिडीम कराने, तो आपको जो प्रेजेंट वैल्यू होगी गोल्ड की, सपोज पचास हज़ार है, तो आपको उसका यहाँ पे दो ग्राम आप लेकर आए थे ना, तो आपको दस हज़ार रुपये मिल जाएंगे। तो ऐसी कुछ कहानी थी। रेट ऑफ इंटरेस्ट भी मिल रहा था, सब बहुत बढ़िया है।
तो in the first two tranche of S G B मतलब sovereign gold bonds, total subscription जो आया था वो आ गया था 3788 किलोग्राम्स ऑफ गोल्ड का, जिसकी कीमत करीब 993 करोड़ थी। ये पाया था, कहीं पता है कितने लोगों ने एप्लीकेशन डाली थी इसके लिए? 3.90 लाख एप्लीकेंट्स। क्या आप भी थे उसमें से? जरा बताइएगा कमेंट बॉक्स में। तो ये कुछ कहानी हमने बात करी सोवेरियन गोल्ड बॉन्ड्स की। आई होप आपको समझ में आई होगी। अब दूसरी जो स्कीम थी वो थी गोल्ड मोनेटाइजेशन स्कीम। अब इसके बारे में समझते हैं क्या है। <clears throat> ये बहुत बढ़िया था, सरकार का एक बहुत बढ़िया स्टेप था ताकि यहाँ पे जो फालतू गोल्ड पड़ा हुआ है, घरों में पड़ा हुआ है, इंस्टीट्यूशन में पड़ा हुआ है, इसे मेन स्ट्रीम में लाएं, ठीक है। अब जो तिजोरियों में छुपा है उसे वापस लाएं, आलतू फालतू पड़ा है। और इससे क्या हो कि जो कैपिटल इतनी इकोनॉमी के अंदर लॉक पड़ी है उसे मार्केट में लेकर आएंगे तो डेवलपमेंट और अच्छे से होगा, ठीक है। तो इसके लिए सरकार ने ये कदम उठाया। उद्देश्य क्या थे यहाँ समझिए, उद्देश्य ये थे, ऑब्जेक्टिव ये थे कि जो गोल्ड घरों में पड़ा रहता है, इंस्टीट्यूशन में पड़ा है हमारे देश के अंदर, उसे मोबिलाइज करना। अब घर में पड़ा पड़ा वो कर क्या रहा है, इकोनॉमी के काम तो आएगा ना। दूसरी बात कि यहाँ पे ज्वेलरी सेक्टर को बूस्ट मिलता क्योंकि गोल्ड को रॉ मटेरियल के तौर पे as a loan from the bank provide करने की बात थी। उसके साथ यहाँ पे ये था कि जो हम इतना ज़्यादा इम्पोर्ट करते हैं, बाहर से मंगवाते हैं गोल्ड को ताकि हमारे डोमेस्टिक डिमांड को पूरा कर सकें, ये भी यहाँ पे हमारे देश के अंदर इसे पूरा हो जाए तो हमारा इम्पोर्ट डिपेंडेंसी कम हो रही थी, ठीक है। अब यहाँ पे अब आप कहेंगे कि मैम ये किस गाइडलाइंस पे काम कर रही थी, तो ये कुछ ड्राफ्ट गाइडलाइंस पे काम करना था इस गोल्ड मोनेटाइजेशन स्कीम को। समझिए ये इसलिए था कि जो गोल्ड डोमेस्टिक हाउस होल्ड मतलब हमारे देश के घरों के अंदर जो पड़ा हुआ है, इंस्टीट्यूशन के अंदर जो पड़ा हुआ है, इसको यहाँ से निकाल के और मार्केट में मोबिलाइज करना। कैसे? गोल्ड को कलेक्ट करा इस स्कीम के माध्यम से, ये ज्वेलर्स को दिया गया कि आप एक काम करो, आप नई नई ज्वेलरी बनाओ और दूसरे दूसरे आइटम बनाओ, समझे। मतलब स्कीम के माध्यम से गोल्ड को ले लिया, हाउस होल्ड से ले लिया, इंस्टीट्यूशन से ले लिया जो उनके पास पड़ा था, और उसके बाद कलेक्ट करने के बाद इन्होंने ज्वेलर्स को दे दिया कि अब आप एक काम करो, अब आप इसकी नई नई ज्वेलरी बनाओ, दूसरे आइटम बनाओ। इस स्कीम को पहले तो स्टार्टिंग में कुछ ही जगह पे लॉन्च करा क्योंकि सरकार को भाई पता नहीं था कि पहले तो उसको पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना था कि कहाँ पे हम इजी तरीके से गोल्ड लेंगे, कैसे सिक्योरिटी से होगा, पता चला कोई पहुंचा एक किलो गोल्ड लेके बीच में गोली पड़ गई उसको, तो ऐसे थोड़ी ना, तो एक प्रॉपर तरीके से इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना था, इसलिए सरकार ने इसको पहले कुछ ही जगहों पे लॉन्च करा था। गोल्ड जो कि कस्टमर्स ने कलेक्ट कस्टमर से कलेक्ट करा गया, सबसे पहले उसकी सफाई होती, उसके बाद उसको टेस्ट सेंटर्स में मेजर करा जाता कि कैसा है क्या है, उसके बाद इसको पिघलाया जाता ताकि देखने के लिए कि इसकी आखिरकार प्योरिटी क्या है, कितना प्योर है, और टेस्ट वगैरह करने के बाद प्रॉपर तरीके से कस्टमर या तो डिपॉजिट कर देता गोल्ड को एक फ़ी लेके, या तो फिर इसे वापस ले जाता after paying a nominal fee. तो दोनों ही यहाँ पे कुछ कहानियाँ थी। मिनिमम जो क्वांटिटी गोल्ड की रखी गई थी कस्टमर के द्वारा वो ये था कि 30 ग्राम, कम से कम 30 ग्राम लेकर आइए तब तो हम इतनी, इतना जो है दिक्कत झेलेंगे। उसके बाद जो चाहते थे गोल्ड को देना उन्हें <clears throat> एक सर्टिफिकेट दिया जा रहा था जिसमें लिखा था कि कितना आप गोल्ड हमें दे रहे हैं, क्या क्या कितनी प्योरिटी है जब आपने गोल्ड को डिपॉजिट करा तो गोल्ड की प्योरिटी क्या थी उस गोल्ड की। और बैंक यहाँ पे एक गोल्ड सेविंग अकाउंट जो है वो खोलेगा, उसी बेसिस पे, उसी सर्टिफिकेट के बेसिस पे बंदा जो बैंक है वो एक गोल्ड सेविंग अकाउंट आपका खोल देगा। अब जो कंज्यूमर्स हैं जो अपना लेकर आए थे गोल्ड, उनको इंटरेस्ट मिल जाएगा उनकी गोल्ड की सेविंग्स पे, ठीक है। Account for thirty to sixty days of opening account है ना, मतलब uh, जैसे अकाउंट खुला तब से जो है तीस से साठ दिनों के भीतर अपना उनको इंटरेस्ट मिलना शुरू हो गया। और इंटरेस्ट का जो अमाउंट है, आप कहोगे किस रेट पे इंटरेस्ट मिलेगा, वो उस हिसाब से दिया जाता जैसा कि यहाँ पे बैंक डिसाइड करते हैं, ठीक है। बैंकों के हिसाब से था कि भाई वो ध्यान में रखते हैं कि आखिरकार कैसा है, प्योर है नहीं है, क्या हिसाब किताब है, उस हिसाब से यहाँ पे बैंक जो है वो अपना इंटरेस्ट दे रहे थे। दोनों ही प्रिंसिपल अमाउंट और इंटरेस्ट अमाउंट, मतलब मान लो आपने जो है वो तीन लाख का गोल्ड दिया, तीन लाख का गोल्ड उसके साथ जो भी उसमें इंटरेस्ट लगा वो, ठीक है। तो प्रिंसिपल अमाउंट और इंटरेस्ट अमाउंट ये दोनों के दोनों जो है वो गोल्ड के डिपॉजिटर को मिलता। ये जो वैल्यू किस हिसाब से रखी जा रही थी, वो वैल्यू उसकी गोल्ड के हिसाब से रखी जा रही थी, ठीक है। ऐसा नहीं है कि मतलब जो गोल्ड के दाम चल रहे हैं उसी हिसाब से रख रहे थे, मतलब किसी और के साथ या किसी और चीज़ के साथ नहीं मिला रहे थे, जो भी गोल्ड का दाम था उस हिसाब से उसका प्रिंसिपल और उसका इंटरेस्ट जो है वो रखा जा रहा था और मिल रहा था ये डिपॉजिटर को। एग्जाम्पल के तौर पे आपको समझा दूं ताकि क्लियर हो जाए कि मान लीजिए अगर 100 ग्राम गोल्ड किसी कस्टमर ने डिपॉजिट करा और एक परसेंट इंटरेस्ट उसको मिल रहा है, तो यहाँ पे क्या चलेगा, जो आखिरी में मिलेगा मेजॉरिटी में जो उसको पैसा मिलेगा मेच्योरिटी के टाइम पे वो 101 ग्राम मिलेगा, समझे, ये कहानी है। अब जो मतलब 101 ग्राम समझ गए ना कि मतलब जिस समय भी जो गोल्ड की वैल्यू चल रही होगी उसका 101 ग्राम का जितना पैसा लगेगा उतना उसको मिल जाएगा। कस्टमर जो है उसके पास ऑप्शन ये था कि चाहे वो कैश ले ले, कैश के फॉर्म में रिडीम कर ले और या फिर गोल्ड के फॉर्म में रिडीम कर ले, जो भी उसको ऐसा लगता है कि हाँ अपना चलेगा, ठीक है। और जो टेन्योर होगा कितने टाइम के लिए होगा, कम से कम एक साल तो आपको रखना ही पड़ेगा। और, और in the multiples of one year, मतलब ऐसा नहीं है डेढ़ साल रखो, एक साल रखो या तो दो साल रखो या तो तीन साल रखो, समझ रहे हो, इस तरीके से रखो, जैसे कि एक फिक्स डिपॉजिट होता है ना उस तरीके से। और ये भी था कि चलो पैसे की ज़रूरत है अगर आपको तो आप जो है वो जो लॉकिंग पीरियड है आप उसको ब्रेक कर लो, जैसे एफडी वगैरह हम लोग बीच में तोड़ लेते हैं जिसको पैसे की ज़रूरत होती है तो, तो ऐसा यहाँ भी कर सकते थे। उसके बाद अब आप कहोगे क्या और क्या फ़ायदा मिलेगा इस गोल्ड सेविंग अकाउंट को, तो ये गोल्ड सेविंग अकाउंट जो है वो एग्जेम्प्ट होगा कैपिटल गेन्स टैक्स से, वेल्थ टैक्स से, इनकम टैक्स से। तो ये भी बहुत बढ़िया, तो घाटा भी नहीं है, तो ज़्यादा से ज़्यादा लोग आएंगे यहाँ पे कि हाँ जी चलो भैया यहाँ रखा है, घर में रखा है, तो भैया कुछ पैसे ही कमा लेते हैं इससे, ठीक है। सरकार के हिसाब से बात ये थी कि गोल्ड का डिपॉजिट जो है वो करीब दो लाख टन अवेलेबल है हमारे देश के अंदर। अरे भाई बहुत हो गया। और इतना अगर हम बात करें, इतना कुछ जो हम हर साल मंगा लेते हैं, आठ सौ से हज़ार टन यहाँ पे कट हो जाएगा अगर ये आ जाए तो हम इस इतना इम्पोर्ट डिपेंडेंसी कम कर पाएंगे।
और बैंकों के रेगुलेटरी इशूज़ के हिसाब से देखें तो ये भी कहा गया कि जो गोल्ड डिपॉजिट है ये जो है पार्ट होगा उनके कैश रिजर्व रेशियो का। ये सब हमने एसएलआर और सीआरआर पार्ट वन में बता दिया है इसी चैप्टर के, तो उसको देख कर आइएगा, यहाँ पे क्या फालतू टाइम वेस्ट करें, तो उसमें बैंकों को मददगार होता। और मुसीबतें आती, लेकिन ये बात तो ये थी कि स्कीम का फ़ायदा भी उतना होता, बहुत बड़े जो है फ्रंट पे अगर हम देखें, मतलब यहाँ पे गोल्ड का इंपोर्ट कम हो रहा है, सर्कुलेशन में हमारे देश का ही गोल्ड आ रहा है जो फालतू पड़ा हुआ है, एक्सटर्नल बैलेंसेस हमारे मजबूत हो रहे हैं, अवेलेबिलिटी अच्छे से इजी प्रेशियस मेटल की <clears throat> जो मिलती तो उससे कॉस्ट भी ज्वेलर्स के लिए कम हो जाती, क्योंकि भैया होता क्या है ना कि बाहर से इम्पोर्ट करेंगे, इम्पोर्ट करने की जो कॉस्ट कॉस्ट लगती है तो उससे ज्वेलरी बनाने के बाद जो भी आता है तो फिर उस ज्वेलरी के दाम बहुत बढ़ जाते हैं और एक्सपोर्ट करने में भी फिर महंगा पड़ता है। लेकिन हमारे देश के अंदर ही से अगर ज्वेलर्स ये पा लेंगे गोल्ड तो इनकी कॉस्ट कम पड़ेगी बनाने बनाने के बाद, तो ज्वेलरी भी नॉर्मल सस्ती रहेगी और ये एक्सपोर्ट भी कर पाएंगे। ठीक है, फालतू में रखा हुआ है करीब साठ लाख जो आ, आ, करोड़ रुपए का गोल्ड है, इसे भाई इंटरेस्ट भी मिलता, इस पर आराम से बैंक में पड़ा हुआ है, कोई दिक्कत नहीं है, अपना इंटरेस्ट भी पा रहे हैं, फालतू तो रखा हुआ था, इंटरेस्ट कौन दे रहा है, जब आप बेचोगे तो उसमें मिलेगा, समझे। तो तीस ग्राम यहाँ पे कम से कम था तो अच्छा खासा। और ये इंटरेस्ट जो मिल रहा था, इंटरेस्ट भी एग्जेम्प्ट था इनकम टैक्स से, कैपिटल गेन्स टैक्स, क्योंकि कई सारे लोग हिचकिचाते हैं ना कि अरे क्या फ़ायदा, पड़ा रहने दो, ये टैक्स वगैरह लगवाने से तो अच्छा ही है, तो ये इंटरेस्ट इन सबसे भी एग्जेम्प्ट था, तो बहुत अच्छी चीज़ थी सर। अच्छा, कुछ हद तक आप कह सकते हो कि सरकार प्रॉब्लम को ख़त्म कर सकती है। किस तरह से कर सकती है, जो आने वाली प्रॉब्लम है, जैसे कि क्या करे कि बिल होता है ना, <clears throat> इनवॉइस, इनवॉइस को इशू करे, मैंडेटरी बना दे, कह दे कि मैंडेटरी होगा, कंपलसरी होगा उन गोल्ड के लिए जिन्हें बार के फॉर्म में या कॉइन्स के फॉर्म में, मतलब सिक्कों के फॉर्म में खरीदा जा रहा है। और अगर बात करें कि हाउस होल्ड वाला जो जो हाउस होल्ड ऑर्नामेंट्स हैं उनके लिए इस बात को ना लागू करें, है ना, इतना मतलब ज़बरदस्ती वाला मैंडेटरी वाला हिसाब किताब ना करें इनवॉइसेस के लिए। इससे क्या होगा कि जो बैंक्स होंगे वो ट्रैक कर सकते हैं ट्रांजैक्शन को, है ना, उनके पास एक प्रूफ तो होगा कि भाई क्या कहते हैं, क्या एड्रेस है, क्या आइडेंटिटी है इंसान की। और मान लीजिए ऐसा हो जाता है, मान लीजिए ऐसा हो जाता है कि जो पर्टिकुलर लिमिट एक लगाई गई है उससे ज़्यादा अगर मान लीजिए ऑर्नामेंटल वाला हिसाब किताब आ जाता है, ठीक है, ऑर्नामेंटल गोल्ड आ जाता है, तो हाँ सवाल भी उठाए जा सकते हैं कि कहाँ से आया, कैसे आया। हम्म? तो पूरा एक ये जो अगर गोल्ड मोनेटाइजेशन स्कीम चलानी है तो एक पूरा स्ट्रक्चर सरकार को केयरफुली बहुत ध्यान सोच समझ के अलग-अलग चीज़ों को ध्यान में रख के करना होगा। और ऐसा भी नहीं करना होगा कि पुरानी वाली स्कीम से एकदम डिफरेंट हो, बढ़िया हो, अच्छा वर्जन हो और, और बेटर हो, ऐसा कुछ करना होगा। ठीक है, नेक्स्ट टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। टॉपिक कहता है banking रिलेटेड इनिशिएटिव। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग है, समझेंगे जानेंगे। तो सबसे पहला टर्म हम एनपीए के बारे में समझेंगे। एनपीए का फुल फॉर्म होता है नॉन परफॉर्मिंग असेट्स। आप में से कई सारे लोगों को ये बात पता होगी।
अब बात आती है कि एनपीए क्या होते हैं, क्या चीज़ होते हैं, वो भी कई सारे लोगों को पता होगा, लेकिन आपको मैं क्लियरली समझाती हूँ जिन्हें नहीं पता। देखिए, नॉन परफॉर्मिंग असेट्स मतलब एनपीए ऐसा लोन या ऐसा एडवांस है, एडवांसेस हैं जिसका प्रिंसिपल अमाउंट भी और जिसका इंटरेस्ट भी दोनों ही नहीं दिए गए हैं, मतलब ओवर ड्यू हैं for the period of 90 days. कितने दिनों तक के लिए? 90 दिनों तक के लिए। और ऐसी चीज़ों को जो है लो बैंक जो है वो एनपीए घोषित कर देंगे। आपको और एग्जाम्पल और अच्छे सही से समझाती हूँ कि मान लीजिए कि ये एक इंसान है, इसने लोन लिया एक लाख रुपए का। कितने रुपए का? एक लाख रुपए का लोन लिया किसी बैंक से। क्लियर है? तो जो लोन जितने का लिया है उसे बोलते हैं प्रिंसिपल अमाउंट, मतलब एक लाख रुपए तो प्रिंसिपल है। अब मान लीजिए इस पे बैंक जो है वो दस परसेंट सालाना इंटरेस्ट लगा रही है, ठीक है। तो हुआ क्या कि नब्बे दिनों तक ऐसा हुआ, लगातार नब्बे दिनों तक इस इंसान ने ना ही इंटरेस्ट दिया और ना ही प्रिंसिपल अमाउंट को कोई पैसा दिया, तो ये बैंक ऐसे लोन्स को या ऐसे एडवांसेस को एनपीए घोषित कर देते हैं, ठीक है। अब एनपीए की भी क्लासिफिकेशन होती है और चीज़ों में, जैसे कि तीन चीज़ होती हैं इसके अंदर। सबसे पहला आता है सब स्टैंडर्ड असेट्स, दूसरा आता है डाउटफुल असेट्स और तीसरा आता है लॉस असेट्स। तीनों को ही मैं आपको समझाना चाहूंगी। देखिए, सब स्टैंडर्ड असेट्स तो ऐसे असेट्स हो गए जो एनपीए रहे for the period less than और इक्वल टू ट्वेल्व मंथ्स, मतलब एनपीए है, समझिए एनपीए है, एनपीए मैंने आपको बता दिया कैसे होता है कि नब्बे दिनों तक लगातार नहीं मिला तो एनपीए घोषित हो गया। अब कोई एनपीए जो है वो बारह महीनों या बारह महीनों से कम तक के टाइम कोई असेट अगर एनपीए रहा लगातार तो वो बन जाएगा सब स्टैंडर्ड असेट। सही है, इतनी बात समझ पाई? अब दूसरा आता है डाउटफुल असेट। डाउटफुल नाम में ही कहता है कि डाउटफुल है, ठीक है। तो डाउटफुल कब बनेगा? जब ये लगातार बारह महीनों के लिए सब स्टैंडर्ड असेट रहेगा, मतलब एक ऐसा असेट जो लगातार बारह महीनों के लिए सब स्टैंडर्ड रहे वो बन जाता है डाउटफुल असेट। और तीसरा आता है जो लॉस असेट। इसका क्या होता है आरबीआई के हिसाब से मैं बताऊं तो लॉस असेट ऐसा मान लोगे आप जिसकी बहुत कम वैल्यू मिले, मतलब पूरी तरह से राइट ऑफ भी ना हो, लेकिन अगर हम कहें कि कुछ रिकवरी वैल्यू मिल गई, ठीक है, ऐसा कुछ होता है। तीनों क्लासिफिकेशन भी बता देंगे। अब आप बोलोगे कि मैम हमारे देश के अंदर तो ये बहुत बड़ी दिक्कतें हैं और हम अक्सर इस बारे में न्यूज़ में हर जगह पे सुनते भी रहते हैं। तो जी हाँ जनाब, एनपीए हमारे देश की बहुत बड़ी दिक्कत है। इवन पास के गवर्नर्स वगैरह जो हमारे थे, एक्स गवर्नर थे रघुराम राजन जी, इन्होंने भी कहा था कि भाई आर मतलब एनपीए जो है यही मेन मेजर चैलेंज है जो हमारे देश का पूरा banking सेक्टर झेल रहा है, ठीक है। मतलब प्रॉब्लम ये है, मतलब ये लार्जली प्रॉब्लम तो छुपी हुई है, क्योंकि पहले क्या था कि भाई बैंक यहाँ पे यूज करते थे इसे to do window dressing of their account statement, and now come to forefront after Rajan exhorted the banks to clean up their asset book by March 2017। पहले तो चलो ठीक है छुप जाती थी बातें, लेकिन अब मामला क्या हुआ कि बैंकों से कहा गया कि आप यहाँ पे अपनी असेट बुक को क्लीन अप करिए मार्च 2017 तक। तो इससे रिजल्ट के तौर पे हुआ क्या कि कुछ 29 जो पब्लिक सेक्टर बैंक थे इन्होंने 1.1 लाख करोड़ रुपीस को राइट ऑफ करा एज बैड डेब्ट। समझ रहे हो, बैड डेब्ट बना दिया कि पैसा मिलेगा ही नहीं। और पता है कितने से कितने साल के बीच में, 2013 से 2015 के बीच में, मतलब आप समझो लगभग 2-3 साल के दरमियान ऐसा हो गया कि एक पॉइंट एक दशमलव एक चार लाख करोड़ राइट ऑफ करने पड़ गए। इतना बड़ा अमाउंट, ये इतना ज़्यादा है, मतलब पिछले 9 सालों में जितना नहीं हुआ उतना सिर्फ इतने कुछ सालों में हो गया। उसके बाद बैड लोन्स करीब 39 लिस्टेड इंडियन बैंक्स के बढ़े, ठीक है, ये करीब 92% बढ़े फिस्कल ईयर 2016 में, और ये बढ़ के जो है वो 5.79 ट्रिलियन हो गए थे ईयर आफ्टर प्रोविजनिंग। तो नेट जो बैंक लोन था वो डबल हो गया, डबल हो गया टू रेट 3.38 ट्रिलियन। मतलब आप समझ रहे हो हालत क्या चल रही है, बहुत लॉस। मतलब अगर हम परसेंटेज के टर्म में आपको बताते हैं तो आप सही से समझ पाओगे। एवरेज ग्रॉस एनपीए असेट जो है ग्रुप ऑफ बैंक का ये 4.4%, अ, ये था 2015 में, इससे बढ़ के 7.91% हो गया 2016 में। मतलब आप समझ रहे हो एक, ए, ए, मतलब पिछले एक साल में कितना हो गया, दो पॉइंट दशमलव चार पाँच से बढ़ के चार दशमलव छः तीन में हुआ। तो बहुत ज़्यादा दिक्कतों को झेलने को मिला। खैर अभी तो फिलहाल करंट सिचुएशन में ऐसा बोला सरकार ने कि नहीं एनपीए की प्रॉब्लम कम हो रही है, ये है वो है, तो अब क्या है क्या नहीं। खैर कि अभी जो हालत कोरोना के बाद की है इसके बाद तो और मुसीबतें क्रिएट होंगी, जाहिर सी बात है। किसी का बिजनेस नहीं चल रहा है, कुछ नहीं चल रहा है, कुछ भाई इंटेंशनली नहीं देते हैं, कुछ दे नहीं पाते हैं इसलिए नहीं देते, तो ये कुछ दिक्कतें हैं। और ऐसे अभी मैं अभी प्रेजेंट की बताती हूँ कि आरबीआई की रिपोर्ट के हिसाब से मामला क्या रहा। इन्होंने कहा कि नेट परफॉर्मिंग जो असेट हैं सारे कमर्शियल बैंक के कम हुए हैं, 3.7% हो गए हैं 2019 में, क्योंकि ये 6% थे 2018 में, तो कम हुए हैं ऐसे इन्होंने कहा। और ऐसी ऐसी बात रही। चलिए अब हम बात करेंगे, थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे और एक एक्ट के बारे में बात करेंगे जो अक्सर हम एनपीए डिस्कस करते हैं, जिस एक्ट को ज़रूर डिस्कस करते हैं वो है हमारा SARFAESI act, S A R F A E S I, SARFAESI act के बारे में। तो इसका पहले फुल फॉर्म जान लेते हैं। फुल फॉर्म है securitisation and reconstruction of financial assets and enforcement of security interest. ये जो सरफाइजी एक्ट है ये 2002 का है। ये ऐसा लॉ है जिससे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस को ये मदद मिलती कि भाई आप जो है वो अपनी जो असेट है उसकी क्वालिटी को और बढ़ा सकते हो।
क्या काम था कि जितने फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं इन सबको ये मदद दे रहा था ये लॉ कि भैया आप अपनी एसेट की क्वालिटी को बहुत अलग तरीके से बढ़ा सकते हो, अलग अलग तरीकों से और बढ़ा सकते हो। हुँ? इसका मतलब ये था कि एक्ट को इस तरह से बनाया गया था कि जो नॉन परफॉर्मिंग एसेट की प्रॉब्लम है इसको सॉल्व करना है, बैड एसेट की प्रॉब्लम को सॉल्व करना है, और इसके लिए अलग अलग प्रोसेस होंगे, अलग अलग मैकेनिज्म के माध्यम से बैंक इस दिक्कत को सॉल्व कर सकते हैं, क्योंकि सबसे बड़ी दिक्कत जो बैंकों के लिए है वो यही है एनपीएस की, बैड बैड एसेट्स की, तो ये अलग अलग तरीकों से सॉल्व की जा सकती है। अब इस एक्ट के अंदर जो ये आपका सरफैजी एक्ट है, इसके अंदर सीन क्या था कि इसके अंदर प्रॉपर डिटेल्स में प्रोविजन दी गई हुई थी कि किस तरीके से ये जो असेट सिक्योरिटाइजेशन कंपनीज होती हैं, रिकंस्ट्रक्शन कंपनीज होती हैं, ये बनेंगी, क्या काम करेंगी, कहाँ तक काम करेंगी, क्या कैपिटल की ज़रूरत पड़ेगी, कैसी फंडिंग होगी, सब कुछ इस एक्ट के अंदर था। और आरबीआई मतलब रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो है ये इन सारे इंस्टीट्यूशंस के रेगुलेटर होंगे। भाई ये पिताजी, इनके हाथ में सब कुछ है। अब एक लीगल मैकेनिज्म के तौर पे, है ना, टू इंसुलेट असेट्स, ये एक्ट में क्या था, इस एक्ट के अंदर ये था कि देखो भाई जो क्रेडिटर्स हैं, ठीक है, सिक्योर्ड क्रेडिटर्स हैं, उनके इंटरेस्ट को ध्यान रखें। अब सिक्योर्ड क्रेडिटर्स जैसे कि बैंक्स वगैरह, इनके इंटरेस्ट को ध्यान रखा जाए। और कई सारी प्रोविजंस भी इस एक्ट के अंदर थी जिसमें डायरेक्ट डायरेक्शंस दिए गए थे, पावर दी गई थी अलग अलग इंस्टीट्यूशंस को कि आप इस बैड एसेट की प्रॉब्लम को किस तरह से सॉल्व कर सकते हो। तो अब मैं आपको बताना चाहती हूँ कि आखिरकार क्या ऑब्जेक्टिव्स थे इस एक्ट के। इस एक्ट को लाने के कुछ उद्देश्य होंगे ना, और आप समझ रहे हैं कि हमने एनपीए के बाद इस एक्ट को पढ़ा है तो इसका मतलब एनपीए से रिलेटेड तो कुछ बात होगी होगी। तो जी हाँ बिल्कुल, ये एक लीगल फ्रेमवर्क था for securitisation activities in India कि भैया कुछ भी हो रहा है, कहीं भी हो रहा है, तो ऐसा नहीं है कि अपने आराम से होने दो, इसकी स्क्रूटनी प्रॉपर होना ज़रूरी है। क्या आता है मैं पैसा तो नहीं बांटा जा रहा है, ऐसा तो नहीं है बाद में मुसीबत में खुद ही फंस जाए। हम्म इसमें पूरा प्रोसीजर ये दिया गया था कि किस तरीके से आप एनपीएस को ट्रांसफर कर सकते हो to asset reconstruction companies for the reconstruction of the asset. ठीक है, ये जो एनपीएस हैं, नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स हैं, इनको कैसे आप इन असेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनीज को ट्रांसफर कर दो जिससे यहाँ पे इन एसेट्स का रिकंस्ट्रक्शन हो सके। उसके बाद इस एक्ट में ये भी था कि भाई सिक्योरिटी इंटरेस्ट को यहाँ पे इन्फोर्स कर रहा था बिना किसी कोर्ट के इंटरवेंशन के। इसमें कोर्ट का कोई इंटरवेंशन नहीं था, ठीक है, कोई हस्तक्षेप नहीं था बीच में, और यहाँ पे फिर भी सिक्योरिटी को मेंटेन करा जा रहा था इस एक्ट के माध्यम से। उसके साथ ये जो एक्ट था इसने बैंक हो गए, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हो गए, उनको ये पावर दे दी कि भैया जो तुम्हारा पैसा लेके भागे उसकी जो इमूवेबल प्रॉपर्टी है उसे आप टेक ओवर कर सकते हो और जो भी आपकी डेप्थ रिकवरी है आप उससे पैसा निकाल सकते हो। तो ये कुछ हमने कहानी आपको बताई। अब जो नेक्स्ट बात करेंगे वो इंद्रधनुष मिशन के बारे में बात करेंगे, काफ़ी फेमस है। और मेनली देखिए इस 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 पूरे मिशन को समझने से पहले बैकग्राउंड की कहानी समझिए।
हुआ क्या कि आज़ादी के बाद ही जब भाई नेशनलाइज वगैरह हुए बैंक हमारे, है ना, तो कुछ वक्त के बाद ये उन्हें लगा कि भाई बहुत ज़रूरी हो गए। आज के टाइम पे भी हम देखें तो पब्लिक सेक्टर बैंक जो है वो बहुत ज़रूरी है, है ना। अब आज़ादी के बाद से मेरा मतलब ये नहीं था कि तुरंत ही हो गए, है ना, इंदिरा गांधी के टाइम पे हुए थे, अलग की बात है वो। तो भाई ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है INDIAN ECONOMY का, हम जब जानते हैं इस बात को। लेकिन आपने ये देखा कि पिछले कुछ वक्त में कुछ दिक्कतों का सामना कर रहे हैं भाई, इनकी चाहे ग्लोबल हो चाहे डोमेस्टिक डिमांड हो कम होती जा रही है, अप्रूवल में बहुत टाइम है, है ना, बहुत टाइम ले देते हैं, लैंड एक्विजिशन वगैरह में भी बहुत टाइम ले लेते हैं। ऐसी बहुत सारी ऐसी दिक्कतें हैं जो ये पब्लिक सेक्टर बैंक जो है अब वक्त के साथ साथ फेस कर रहे हैं। और इससे प्रॉब्लम क्या हो रही है कि इनकी जो प्रॉफिटेबिलिटी है वो भी कम होती चली जा रही है, समझ रहे हो ना। तो दिक्कत तो हो रही है और यही सारी वजहें घुल मिल के क्या हो रहा है कि भाई जो लोन वगैरह देते हैं ये प्रोजेक्ट्स को वो एनपीए हो जाता है। आपने देखा ना भाई, ये सब माल्या वगैरह भागे तो लेके तो भागे पब्लिक सेक्टर बैंक का पैसा ना, <clears throat> तो ये सब दिक्कतें हैं। अब इंद्रधनुष प्लान जो था वो ये था कि जो पब्लिक सेक्टर बैंक्स हैं इनको भाई और सही करा जाए, इनको उठाया जाए। और इस प्लान को अनाउंस करा सरकार ने 14/8/2015 को, ठीक है। इसको अनाउंस करा सरकार ने। इसमें ये था कि जो है अब सरकार जो है इसमें 70,000 करोड़ रुपीस कैपिटल अपनी लगाएगी और इंद्रधनुष के अंदर सरकार जो है वो करीब 51,858 करोड़ रुपीस की कैपिटल लगा भी चुकी है till the first half of the financial year 17-18। मतलब अगर कह लें कि 2017-18 की स्टार्टिंग में ही इन्होंने सरकार ने इक्यावन हज़ार आठ सौ अट्ठावन करोड़ रुपए अपना इन्फ्यूज कर भी दिया था। तो काफ़ी सारा पैसा लगाने के बाद भी सरकार को बहुत अच्छे रिजल्ट्स इसके अंदर नहीं मिले और इसी के लिए यहाँ पे सरकार ने कहा कि अब हम इंद्रधनुष 2.0 लेकर आएँगे, ऐसा प्लान होगा जिससे हम और अच्छे से फिर से रिकैपिटलाइज करेंगे पब्लिक सेक्टर लेंडर्स को। भाई उद्देश्य यही था कि देखो इंसॉल्वेंट ना हो जाना, बर्बाद ना हो जाना, ठीक है। उसके साथ आपको जो ग्लोबल कैपिटल एडिक्वेसी नॉर्म्स हैं उसके साथ अपना कंप्लायंस बना के चलना है। तो ये जो कैपिटल एडिक्वेसी होती है ना, ये इसी चैप्टर के पार्ट वन में मैंने बताया है, बहुत अच्छे से बताया, आप प्लीज़ देखते हुए आएगा, ठीक है। बेसल थ्री के हिसाब से चलना है। और इंद्रधनुष 2.0 जो है ये आपका एक बार असेट क्वालिटी रिव्यू हो जाएगा, उसके बाद जो है फाइनलाइज किया जाएगा। और ये असेट क्वालिटी रिव्यू जो है वो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया मतलब आरबीआई करेगा और उसके बाद इस इंद्रधनुष 2.0 को भी लॉन्च कर देंगे। तो ये कुछ कहानी इंद्रधनुष मिशन की। उसके बाद जो हम नेक्स्ट बात करेंगे वो करेंगे insolvency and bankruptcy board of India के बारे में। तो देखिए सबसे पहले जानते हैं इसको कब बनाया गया था। ये फर्स्ट ऑफ अक्टूबर 2016 में बनाया गया था under insolvency and bankruptcy code 2016 के अंडर।
उसके बाद ये एक यूनिक रेगुलेटर है और ये जितना भी मतलब प्रोफेशन, ट्रांजैक्शन सब कुछ रेगुलेट करता है। अब जब इसके फंक्शंस जानेंगे तब चीज़ों को समझेंगे और अच्छे से। देखिए फंक्शंस की बात करें तो ये पूरी तरीके से जितना भी इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल्स हैं, ठीक है, ये इसको रेगुलेट करता है, ध्यान रखता है इंसॉल्वेंसी प्रोफेशनल एजेंसीज को, इंफॉर्मेशन यूटिलिटीज़ को। साथ में ये राइट और इन्फोर्स करता है रूल्स को ट्रांजैक्शंस के लिए, जैसे आपका कॉर्पोरेट इंसॉल्वेंसी रेजोल्यूशन हो गया, कॉर्पोरेट लिक्विडेशन हो गया, इंडिविजुअल इंसॉल्वेंसी रेजोल्यूशन हो गया, या फिर इंडिविजुअल बैंक्रप्सी हो गया इस कोर्ट के अंदर, ठीक है, अंडर द कोर्ट. अब ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पिलर का काम करता है हमारे इस पूरे इकोसिस्टम में, जिससे ये कोड इम्प्लीमेंट किया जाता है, है ना। और ये कोड जो है जो इम्प्लीमेंट किया जाता है ये कंसोलिडेट करता है, अमेंड करता है लॉज को जो भी रीऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड होते हैं या इंसॉल्वेंसी रेजोल्यूशन जो है कॉर्पोरेट पर्सन्स का, पार्टनरशिप फर्म्स का, इंडिविजुअल्स का, सब कुछ ध्यान करता है। और ये सारा कुछ ना ये नहीं कि जब मर्जी आए आराम से करते रहिएगा सालों साल तक, ऐसा नहीं है। एक टाइम बाउंड मैनर में इसको किया जाता है। मैक्सिमम जो वैल्यू है असेट्स की ऐसे पर्सन्स के लिए टू प्रमोट एंटरप्रेन्योरशिप, ताकि अवेलेबिलिटी ऑफ क्रेडिट रहे, उसके साथ बैलेंस रहे इंटरेस्ट में सारे स्टेक होल्डर्स के। तो इस तरीके से टाइम बाउंड मैनर में इसको ये काम करता है। अब बात करेंगे इसके ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर की, कौन-कौन होता है इसके अंदर। देखिए इसके अंदर 10 मेंबर्स होते हैं बोर्ड के अंदर, जिसमें चेयरमैन भी इंक्लूडेड है, मतलब चेयरमैन को मिला के 10 मेंबर हैं। आपको बताती हूँ कौन-कौन। सबसे पहला एक तो चेयरमैन हो गया, बाकी 3 मेंबर्स ही लिए जाते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट ऑफिसर्स, जो जिनकी रैंक जो है वो जॉइंट सेक्रेटरी या इक्विवेलेंट हो, उससे कम नहीं होनी चाहिए, ठीक है। 3 ये हो गए। उसके बाद एक होते हैं नॉमिनेटेड मेंबर जो कि आरबीआई नॉमिनेट करता है, और बाकी के जो 5 बचे, ये हो गए ना 3 4 5, और बाकी के जो 5 बचे वो मेंबर्स को सेंट्रल गवर्नमेंट नॉमिनेट करती है। इसमें से 3 जो है वो होली होल टाइम मेंबर्स भी होते हैं। तो ये कुछ होती है पूरी कहानी। उसके साथ कुछ 7 एलिमेंट्स हैं, जैसे कि एक पहला होता है अपॉइंटमेंट, दूसरा होता है बैंक बोर्ड ब्यूरो, तीसरा है कैपिटलाइजेशन, चौथा है de stressing public sector banks, पांचवा है एम्पावरमेंट, छठा है फ्रेमवर्क अकाउंटेबिलिटी और आखिरी में सातवां है गवर्नेंस रिफॉर्म्स। आइए एक एक करके आपको समझाती हूँ। तो सबसे पहले जो जो मैंने बात करी अपॉइंटमेंट की, अपॉइंटमेंट में सरकार यहाँ पे जो गवर्नमेंट है डिसाइड करती है, एक सेपरेट पोस्ट चेयरमैन की रखती है और मैनेजिंग डायरेक्टर की मतलब एमडी की रखती है, और इसमें जो भी वैकेंसीज हैं उसको फिल करा जाता है, ठीक है। Filling up the CEO will get the designation of MD and CEO, मतलब जहाँ पे सीईओ वाली जो वैकेंसी भरी ना उसके बाद उसमें डेजिग्नेशन एमडी की मिलती है, मैनेजिंग डायरेक्टर की, और सीईओ हो जाते हैं, ठीक है। ये दूसरे इंसान होंगे, इनको अपॉइंट करा जाता है as non executive chairman of public sector bank. ये क्या बन जाएंगे, नॉन एग्जीक्यूटिव चेयरमैन बन जाएंगे पब्लिक सेक्टर बैंक के। और ये यहाँ पे जो ये अप्रोच है ये ध्यान में रखी जाती है, बेस्ट टू बेस्ट ग्लोबली ध्यान में रखी जाती है, ग्लोबल बेस्ट प्रैक्टिसेस को अडॉप्ट किया जाता है, गाइडलाइंस वगैरह जो भी कंपनीज एक्ट की हैं उस हिसाब से किया जाता है ताकि प्रॉपर चेक्स और बैलेंस रह सके।
ठीक है। ये पूरा सिलेक्शन प्रोसेस जो इन सारी पोजीशंस का है ये ट्रांसपेरेंट रहेगा, ऐसा नहीं कि भाई किसी को भी चुप्पे से बना दिया, ऐसा कुछ नहीं है। पूरा प्रोसेस जो सिलेक्शन का प्रोसेस है, चाहे वो एमडी के लिए हो चाहे वो सीईओ के लिए, इसे बहुत अच्छा करा गया है। उसके साथ ये ये भी होता है कि आप एमडी के लिए, सीईओ के लिए यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो, ठीक है, अलाउ है ये बात। ये जो पब्लिक सेक्टर के कैंडिडेट होते हैं ना, समझिए ये बात को, जो पब्लिक सेक्टर के कैंडिडेट हैं उनको यहाँ पे अलाउ करा गया है कि आप एमडी या सीईओ की पोस्ट के लिए टॉप फाइव बैंक, जैसे कि पंजाब नेशनल बैंक हो गया, बैंक ऑफ बड़ौदा हो गया, बैंक ऑफ इंडिया हो गया, आईडीबीआई बैंक हो गया और केनरा बैंक हो गया, इन टॉप फाइव बैंक हैं, इनके लिए आप जो है एमडी या सीईओ की पोस्ट के लिए पब्लिक सेक्टर कैंडिडेट यहाँ पे अप्लाई कर सकता है, ठीक है। तो ये अपॉइंटमेंट की बात करी। अब दूसरे नंबर पे जो मैंने आपको बताया था वो था बैंक बोर्ड ब्यूरो। अब ये क्या है समझिए, बी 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 ये बहुत बड़े-बड़े जाने माने प्रोफेशनल्स और ऑफिशियल्स के अंदर होते हैं और ये इसने रिप्लेस करा था अपॉइंटमेंट बोर्ड्स को अपॉइंटमेंट के लिए, ठीक है, of whole time directors as well as non executive chairman जो एन पी एस बीज के थे, मतलब अपने पब्लिक सेक्टर बैंक के थे, उसको यहाँ पे इसने रिप्लेस करा। ये लगातार क्या काम करती है, ये बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के माध्यम से आ, काम करती है, सारे ही पब्लिक सेक्टर बैंक के साथ इंगेज करती है ये, ताकि यहाँ पे जो भी स्ट्रैटेजी है ग्रोथ की, डेवलपमेंट की, उसे प्रॉपर तरीके से बनाया जा सके। फिर समझिए, they will also constantly engage with, ये लगातार इंगेज करते रहते हैं बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स से सारे ही पब्लिक सेक्टर बैंक्स के, ताकि एक बढ़िया स्ट्रेटजी बनाए जो ग्रोथ और डेवलपमेंट कर सके। अब यहाँ पे जो स्ट्रक्चर है इस बैंक बोर्ड ब्यूरो का, ये कुछ इस तरह से होता है कि इसके अंदर एक चेयरमैन होते हैं और यहाँ पे छः और मेंबर्स होते हैं, जिनमें से तीन जो होते हैं वो ऑफिशियल्स होते हैं और तीन जो होते हैं वो एक्सपर्ट होते हैं। अब जो ये एक्सपर्ट्स की मैंने आपको बात बताई ना, ये एक्सपर्ट्स जो हैं विद इन विच जो आपके एक्सपर्ट्स तीन है ना, इन तीन में से जो दो एक्सपर्ट होने चाहिए वो banking सेक्टर के एक्सपर्ट होने चाहिए, ठीक है, ये बात याद रखिएगा। तो टोटल कितने हो गए यहाँ पे, टोटल हो गए six members plus one chairman, और सिक्स मेंबर्स में भी कितने हो गए, तीन जो है वो ऑफिशियल्स हो गए, तीन हो गए एक्सपर्ट्स, और एक्सपर्ट्स में से भी जो दो हैं वो यहाँ पे नेसेसरली banking सेक्टर से होने चाहिए। तो ये कुछ बात हमने करी। उसके बाद दूसरे नंबर पे इसके अंदर क्या है कि search committee for members of BBB, इसके अंदर कौन होगा, आरबीआई के गवर्नर होंगे और सेक्रेटरी होंगे, सेक्रेटरी होंगे एज मेंबर्स, ठीक है, आप ये समझ लीजिए यहाँ पे कौन, गवर्नर आरबीआई के and secretary and secretary as members, <clears throat> तो ऐसे कुछ होंगे। उसके बाद जो ये बीबीबी है ये कुछ सिलेक्शन मेथड का यूज़ करेगी, जैसा कि जो एसीसी की गाइडलाइंस में लिखा है उसी हिसाब से यहाँ पे ये सिलेक्शन के लिए भी आगे देखेगी किस तरह से सेलेक्ट करना है बंदों को, ठीक है।
उसके बाद अभी तक अगर मैं आपको बताऊँ तो इसने काम करा है, एक ऑटोनॉमस बॉडी के तौर पे काम करा है, बढ़िया तरीके से सरकार के अंदर काम कर रही है और मतलब ऑटोनॉमस बॉडी है सरकार की, सरकार के अंदर क्या एक आज़ादी से अपना काम करती है और ये यहाँ पे इसने गवर्नेंस रिफॉर्म्स के लिए भी काम करा पब्लिक सेक्टर बैंक्स में, जैसा कि पी जे नायक कमेटी ने बोला, जिसका हेडक्वार्टर जो है इसका जो अगर मैं बताऊँ तो वो मुंबई में है और भानु प्रताप शर्मा इसके नए चेयरमैन रहे हैं 2020 में। तो ये कुछ हमने बी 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 के बारे में बात करी। तीसरा एलिमेंट जो हमने बताया था आपको वो था कैपिटलाइजेशन का। कैपिटलाइजेशन क्या ये बात करें तो सरकार यहाँ पे ये था कि भाई पच्चीस हजार करोड़ रुपए का पैसा जो है वो इंजेक्ट करेगी डेप्ट लेडन स्टेट बैंक्स में इन दिस फिस्कल, और बीस हजार करोड़ रुपए जो है उसे इस महीने में ही इंजेक्ट करे जाएंगे। ये जब किताब लिखी गई ना उस समय की बात है, 2020 तक का हम यहाँ बात करें, ठीक है। तो अगले चार सालों में जो सरकार है उसने प्लान किया था कि हम सत्तर हजार करोड़ रुपए बैंक को देंगे ताकि बैंक के पास कुछ पैसा वैसा आ जाए और यहाँ पे मतलब अगर हम यहाँ पे आ, ऐसा बैंकों के पास पैसा प्रोवाइड करेंगे तो बैंक जो है वो इंसॉल्वेंट नहीं होंगे, ठीक है। चौथे नंबर पे जो एलिमेंट हमने डिस्कस किया था वो था डी स्ट्रेसिंग का। तो सरकार का यहाँ पे ये ध्यान है कि डी, डी स्ट्रेस करे बैंक के बैड लोन्स को, क्योंकि देखो बैंकों के पास वही पैसा है, उन्होंने बैड लोन्स मतलब लोन्स दिए और वो उनका डूब गया पैसा, तो ये तरह से स्ट्रेस्ड बैंक हो जाएंगे ना, तो इनको डी स्ट्रेस करना है। पांचवें नंबर पे बात करें तो एम्पावरमेंट की, एम्पावरमेंट वाला एलिमेंट था। इसका मतलब ये है कि सरकार ने कहा है कि हम आप जो पब्लिक सेक्टर बैंक की जो फंक्शनिंग होती है उसमें कुछ भी हम हस्तक्षेप नहीं करेंगे, है ना, हम इंटरफेयर नहीं करेंगे, आप अपने हिसाब से काम करिए, आप आज़ादी से डिसीजन लीजिए, बस ध्यान में रखिएगा कि आपको प्रॉफिट के लिए काम करना है, इतना भी ना करिएगा कि आप बर्बाद हो जाएं, समझ रहे हैं। अब इंटरफेरेंस और इंटरवेंशन के बीच में डिफरेंस बताया। देखो इंटरफेयर नहीं करेंगे, क्या कर रहे हो, क्यों कर रहे हो, है ना, लेकिन हाँ ये भी नहीं है कि एकदम तुमको छोड़ देंगे, कहीं अगर आपने दिक्कत करी तो हम ज़रूर बोलेंगे कि अरे देखो यहाँ पे गड़बड़ हो रहा है और उस चीज़ को इंटरवेन ज़रूर करेंगे, है ना। ऐसा नहीं इंटरफेयर नहीं करेंगे आपको डे टू डे डिसीजन में, लेकिन बड़े लेवल पे भी आप एकदम अय्याशी भी नहीं कर सकते हो, ठीक है। ऑटोनॉमी अगर आपको दी है, आपको अगर आज़ादी दी है तो आपकी अकाउंटेबिलिटी भी है, मतलब आपको यहाँ पे अगर कोई दुख है, दर्द है, अगर कोई दिक्कतें होती हैं तो आपसे सवाल किया जा सकता है कि आपने ऐसा क्या करा जो आपको ये प्रॉब्लम अराइज हो रही है, ठीक है, या आप ऐसा जो कर रहे हैं तो क्या वो सही कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं, सारी अकाउंटेबिलिटी आपकी है, ठीक है। और इसी हिसाब से बैंकों से कहा गया, bank have asked have been asked, बैंकों से कहा गया कि आप एक रोबस्ट ग्रीवियंस रिड्रेसल मैकेनिज्म बनाइए, मतलब आपके पास एक ग्रीवियंस रिड्रेसल मैकेनिज्म होना चाहिए और ये बढ़िया सा हो ताकि यहाँ पे क्या हो कि जो कस्टमर्स हैं वो आए, स्टाफ उनका आए और उनको जो भी कस्टमर्स को दिक्कत है, स्टाफ को दिक्कत है, तो उनको यहाँ पे उनका एक टाइम बाउंड मैनर में उनकी दिक्कतों को सॉल्व कर दिया जाए, ठीक है।
इतनी बात समझ में आई? गवर्नमेंट को ये सारे काम करेगा और सरकार ये भी कह रही है कि हम एम्प्लॉय स्टॉक ओनरशिप प्लान लेकर आएंगे public sector units bank managements के लिए। तो ये कुछ बात करी हमने एम्पावरमेंट की, कैसे और चीज़ें बढ़ाई गई। उसके बाद हम बात करेंगे फ्रेमवर्क ऑफ अकाउंटेबिलिटी की। तो छठा एलिमेंट क्या था? फ्रेमवर्क ऑफ अकाउंटेबिलिटी। आइए इसके बारे में आपको समझा देती हूँ। देखिए सरकार ने यहाँ पे ये भी कहा कि हम एक नया फ्रेमवर्क लेकर आएंगे, ठीक है, उसमें सब कुछ होगा भाई, स्टेट रन, रन लेंडर्स के लिए सब कुछ होगा, इंडिकेटर्स होंगे, ताकि यहाँ पे जो भी एफिशिएंसी है उनकी फंक्शनिंग में उनका काम और बढ़िया हो, अच्छा आसानी से डिसीजन लें, इंडिपेंडेंटली डिसीजन लें, प्योरली कमर्शियल चीज़ों को ध्यान में रखें कि भाई पैसा कमाना है, क्योंकि पैसा नहीं कमाओगे, भला करते रहोगे तो फिर बंद हो जाओगे चार दिन बाद, ठीक है। और अभी जो प्रेजेंट मेजरमेंट था बैंक को परफॉर्मेंस को चेक करने का, वो था सिस्टम कॉल्ड एस ओ आई, मतलब स्टेटमेंट ऑफ इंटेंट, है ना। तो प्रेजेंट सिस्टम ये था कि भाई उससे चेक करते थे कि बैंक कैसा परफॉर्म कर रहे हैं, और कुछ क्राइटेरिया जिसने मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने जो डिसाइड किया था उस पर बेस करके, उन क्राइटेरियाज पे बेस करके अब क्या मामला हो गया था, यहाँ समझिए, समझा रही हूँ, नॉर्मल चीज़ें हैं ना, ट्रांसलेट वाला हिसाब किताब नहीं, ये बहुत नॉर्मल चीज़ है। कुछ क्राइटेरिया जिसे मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस ने यहाँ पे डिसाइड करा था, उन क्राइटेरियाज के हिसाब से बैंक को अब क्या करना था कि उनको एक एनुअल टारगेट रखना था, ठीक है, एक अपना उनका उद्देश्य होना चाहिए जो, अ, यहाँ पे मिनिस्ट्री और बैंक के बीच में हो जाएगा कि भाई मिनिस्ट्री कहेगी बैंकों से कि आप अपना टारगेट बताइए, आप साल में क्या क्या कर दोगे, वो कहेंगे हाँ ठीक है, और उस टारगेट को तो उनको पूरा करना होगा, ठीक है। तो ये सारा बहुत ही ज़्यादा बढ़िया था कि at the end of the year में यहाँ पे प्रॉपर हो चीज़ें हों, टारगेट पूरा हो, तो अकाउंटेबिलिटी भी तो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ना बैंकों की, ये हो जाएगा। और सातवां एलिमेंट था गवर्नमेंट रिफॉर्म्स का। तो देखो जो ये पूरा प्रोसेस है गवर्नमेंट के रिफॉर्म्स का, ये शुरू हुआ कब से मालूम है? ये शुरू हुआ ज्ञान संगम से। कैसे? ज्ञान संगम के बाद से, जो कि यहाँ पे, अ, पब्लिक सेक्टर बैंक्स और जो आपका फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस ऑर्गेनाइज हैं at the beginning of 2015, उसके अंदर सब कुछ था इन पुणे, ये पुणे में हुआ था। और इसका ये था कि सारे स्टेक होल्डर्स में प्रधानमंत्री भी थे, फाइनेंस मिनिस्टर भी थे मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंदर, गवर्नर भी थे आरबीआई के, ठीक है, सारे जो सीएमडी, सारे, अ, पब्लिक सेक्टर बैंक्स के, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन के, सब कुछ इसके अंदर इ-, इन सारे लोगों ने इसको अटेंड भी किया था, ठीक है, सारे लोग यहाँ प्रेजेंट थे। और इसका मेन फोकस ये था कि हम छह अलग-अलग टॉपिक पे डिस्कस करेंगे जिससे हम प्रॉपर डिसीजन लेंगे, जैसे कि आपका कि कैसे हम कैपिटल को ऑप्टिमाइज करें, ठीक है, कैपिटल कैसे हम ऑप्टिम-, ऑप्टिमल लेवल तक लेकर आए। उसके बाद ये प्रोसेस किससे अच्छा हो सकता है, अगर हम चीज़ें डिजिटल कर दें, ठीक है, अगर हम टेक्नोलॉजी का यूज़ कर लें, डिजिटल कर दें, तो डिजिटाइजिंग प्रोसेस। उसके बाद रिस्क मैनेजमेंट को और मजबूत करके, ठीक है, क्योंकि रिस्क मैनेजमेंट बढ़िया रहेगा अगर तो आराम से जो है लेंडिंग भी होगी, पैसा भी आता रहेगा। उसके साथ यहाँ पे मैनेजरियल परफॉर्मेंस को इम्प्रूव करके, फाइनेंशियल इंक्लूजन, मतलब फाइनेंशियल इंक्लूजन का मतलब तो मैं बता ही चुकी हूँ, ठीक है, तो ये सारा कुछ ध्यान में रखें। Indradhanush framework for transforming the P S Bs, जो इंद्रधनुष वाला प्लान मैंने आपको बताया ना, इसमें सब कुछ यही दिया हुआ था, ठीक है।
और हमारे जो पब्लिक सेक्टर बैंक्स हैं वो अब ये थे कि भाई इन्होंने कहा कि हम बढ़िया कॉम्पीट करवाने लायक बना देंगे, है ना, तो बातों बातों में नहीं, लेकिन हाँ ये करना तो था ही था। और लास्ट टॉपिक जो हम डिस्कस करेंगे वो है merger of SBI associates with State Bank of India, मतलब एसबीआई। तो ये बहुत बड़ा डिसीजन है, बहुत न्यूज़ में रहा जब सरकार ने कहा कि भाई हम State Bank of Bikaner and Jaipur, State Bank of Hyderabad, State Bank of Mysore, State Bank of Patiala, State Bank of Travancore को स्टेट बैंक ऑफ इंडिया में मर्ज करना चाहते हैं। इन्होंने इस बात को प्रपोज करा। चलिए बहुत अच्छी बात है। तो मर्जर ये 1 अप्रैल 2017 से इफेक्ट में आया और भारतीय महिला बैंक भी अब यहाँ पे now stand merge with the SBI। तो सब यहाँ पे एसबीआई के अंदर आ चुका है मामला। तो ये कुछ कहानी हमने इसकी सुनी और इसी के साथ ये बड़ा सा चैप्टर कंप्लीट हो गया है। तो अगर आप मेरी मेंबरशिप को ज्वाइन करना चाहते हैं तो ज्वाइन बटन को प्रेस करके पेपर्स को एंजॉय कर सकते हैं। साथ में thank you so much for watching. If you like the video please like the video, share it with your friends, subscribe your channel sirf IAS, and if you want to follow me on any of the social media platform, link is in the description. Also you can watch this videos on Facebook, just like the page sirf IAS. Thank you so much for discussion. Have a wonderful day. Take care.